नमस्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम में मैं हूँ आपके साथ अभिलाश बारा दिनों में पुल्वामा में शहीदों शहीद हुए जवानों की शहादत का बदला अब भारत सरकार ने ले लिया है एर फोर्स ने 26 फरवरी की सुबह पाकिस्तान ऑक्यूपाइट कश्वीर यानि की पीयोके में बं बरसाए और उसके बाद अब बदला जो है हर कोई यही कह रहा है कि बदला पूरा हो गया करीब 200 से 300 आतंकी धेल हुए बड़ी बात यह है कि अब मामला थोड़ा सा खेल पर भी आ रहा है क्योंकि अब क्या भारत पाकिस्तान आमने सामने होंगे जो 16 जून को सबसे हाईस टी आरपी वाला मैच है क्या भारत और पाकिस्तान आमने सामने होंगे इस पर भी सवालिया निशान लग चुका है हलाकि आपको बता दें कि बुधवार को ICC के सभी सबस देशों की दुबई में बैठक है और बुधवार को ही एक चर्चा होनी थी कि BCCI ये मांग कर रहा था कि पाकिस्तान का भहिशकार किया जाए ICC टॉर्नमेंट से और पाकिस्तान को ICC के किसी भी टॉर्नमेंट में जगे न मिले हलाकि इस खबर को पूरी तरह से खारिज कर दिया गया था क्योंकि BCCI की किरकिरी हो गई थी ICC की तरफ से स्टेटमेंट आ गया था कि हम पाकिस्तान का फिलाल तो भहिशकार नहीं कर सकते और जो चिठी थी वहाँ पर भी BCCI ने मेंशन नहीं किया कि आप पाकिस्तान का भहिशकार करें BCCI ने उस चिठी में लिखा था कि जो देश आतंकी गतिविदियों को सपोर्ट कर रहा है उस देश का भहिशकार किया जाना चाहिए अब वो कोई भी देश हो सकता है, वो एक सदसी देश हो सकता है लेकिन फिलाल अब जिस तरह की चर्चाएं हो रही है और जिस तरह कि खबरें सामने आ रही है अब ये बात तो उत्ताय है कयास लगाय जा रहे हैं कि आप भारत-पाकिस्तान का मैच शायद नहीं होगा हाला कि खिलाडियों ने भी ही कहा था, बी-सी-सी-ाइज ने भी ही कहा था कि हम अपना फैसला जो है वो भारत सरकार पर छोड़ेंगे भारत सरकार हमें जो कहेगी हम वो करेगी फिलाल हमारी जो पॉलिटिकल टीम है, SPN 9 News की वो पूरी लगी हुई है, लगातार मॉर्निंग से आए हैं हमारे काशिभाई, आप देख सकते हैं, मैं अपने कैमरा परसन को बताऊँगा कि वो सुबे से आए हुए हैं, काम कर रहा है, भाई जानते हैं हमारे सपोर्ट के वीवर हमें सुन रहे हैं, क्या लगता है कि जिस साब की जवाबी कारवाई भारत ने दी है, अब राजनीतिक में तो मोदी जी की वहवाई तो होगी होगी लेकिन क्या भारत पाकिस्तान में अच के आसार लग रहे हैं अब बिल्कु देखिया अबिलाज जी जी इस तरीके से भारत ने जो बड़ी कारिवाई की है पाकिस्तान के उपर वो वाकिम है पूरा दुनिया इस चीज़ को देख रही है और इसका सीधा सीधा तोर पर क्रिकिट पर जरूर असर पड़ेगा क्यूंकि क्रिकिट हमेशा से एक ड दाफी स्टेडिया हूँ हमेशा के वहां से दर्शकों ने अभी एक कुछ दिन पहले मैंने देखा था कि जब भारत पाक का मैश हो रहा था तो एक पाकिस्तानी दर्शक जो है भारत ता राश्टिगान गा रहा था काफी वीडियो वाइरल हुई तो हमेशा से क्रिकिट ने है तो अब ये फैसला बीसेसी आई को लेना है उन कमेटी को लेना है लोगों को लेना है जो जिम्मेदाल लोग है कि वह इस पर अपके अपनी परतिक्रिया देंगे क्या भारत पाक का मैश होगा या नहीं क्योंकि मुझे नहीं लगता अगर मैं जातर लोगों को देख रहा क्योंकि हमने साल 2008 जब 26-11 हमले हुए थे उसके बाद से पाकिस्तान के साथ कोई भी बाइलेटरल सीरीज है नहीं की कोई भी दिपक्षी शंकला जो है हमने नहीं खेली और उसके बाद सिर्फ ICC टॉर्नमेंट्स में भारत और पाकिस्तान आमने सामने होते हैं और कहीं न कहीं ऐसा लगता है कि अब शायद ICC के टॉर्नमेंट्स में भी पाकिस्तान का बहिशकार किया जाएगा हला कि आपको बता दें कि IOC इंटरनेशनल ओलंपिक काउंसिल ने भी भारत पर प्रतिबंद लगा दिया था कि आने वाले समय में शायद भारत को ओलंपिक्स में शामिल न पाकिस्तान के खिलाब जो मैच है वो बहुत जादा इंपॉर्टेंट है सबको पता है कि ICTRP का मैच होता है इस वज़े से जो जवाबी कारवाई हुई है वाकई में 40 जवानों की शहादत का बदला पूरी तरह से हमारे जो एरफोर्स के रणबाकुरे थे उन्होंने साफ पर लिया 12 दिनों के अंदर जवाबी कारवाई की और साफ तोर पर बता दिया कि भारत इस बार शांत बैठने वाला देश बिलकुल भी नहीं लग रहा है बड़ी बात यह है कि इस तरह से यहां पर भारत और पाकिस्तान के मैच को लेकर बाते हो रही थी वो साफ तोर पर कि मैच होगा या नहीं होगा इस पर असमंजस की स्थिती बनी हुई थी काई लोगों के स्टेटमेंट आये खोद क्रिकेट के बगवान के जाने वाले सचिन दंदुर्गर ने भी कहा कि भारत से मैच होना चाहिए पाकिस्तान का हमें उन्हें मुफ्त के दो अंक नहीं देन तो भी खैर भारत को कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन साफ तोर पर अगर सेमी फाइनल या फाइनल में भारत और पाकिस्तान आमने सामने होते हैं तो फिर भारत क्या करेगा इस पर भी अभी फिलाल जवाब तलब किया जा रहा है बड़ी बात यह है कि जिस तरह से एरफ और फिलाल जो है वो एरफोर्स को पूरा देश सलाम कर रहा है सभी पॉलिटिकल पार्टियां एक हो गई है हर कोई एरफोर्स के जजबे को सलाम कर रहा है ऐसे वक्त में उन 40 जवानों की शहादत का बदला हमने करीब काफी जादा लोगों को मार कर लिया है 200 से 300 आतंकी जो अब यह नया पाकिस्तान है तो हम बता दें कि अब यह नया भारत है नया हिंदुस्तान है नए लोग है और अब हम शान्त नहीं बैठेंगे बाजान एक अपडेट और चाहिए थी आपसे क्या इस बार अब तक जो कारवाई की गई है इस पर किस तरह की प्रतिक्रियाए आ रखी है अभी जो है पाकिस्तान की तरफ से कोई ओफिशल कोई चाहिए बयान नहीं आया है कि क्या आगे रणनीती होगी बाराल अब जस तरह कैसे अब یہ किर्किट की जो लग रहा है कि भारत Пाक कम है जो किर्किट होना था वह मुझे लगता है खटाई में जाता हुँ लग है कि पाकिस्तान के अंदर घुचकर भारती नौसेना ने ये हमला किया है तो अब इस पर आगे क्या रड़निती बनाएंगे इमरान खान क्योंकि किर्किट वर्ल्ड कप सामने है अब इमरान खान क्या अपनी पाकिस्तानी टीम को भारत के साथ खिलवाएंगे क्योंकि हो सकता है कि भारत से पहले पाकिस्तान अपने पैर खीच ले या भारत अपने पैर खीच ले तो ये सारी चीजे हैं अभी लोगों की परतिक्रिया आनी है अभी सुबही सुबह लोगों को इस बात का मालूम चला है कि भारत ने इस तरीके का हमला किया है अभी हमारी नजर लगतार अ आता है क्योंकि बेटेन अगर हम क किरकेट की नजरीय से भी देखें तो बेटेन का एक बहुत बड़ा इंग्लेंड कि हमेशा से रोल रहा है तो अभी वहां से भी कोई तरीकी की प्रतिक्रिया भारत के इस हमले पर नहीं आई है तो अभी अंतराश्टी समुदायकों में देखना है कि वो क्या भारत को लेकर प्रतिकरिया देते हैं पाकिस्तान को लेकर क्या प्रतिकरिया देते हैं तो अभी नजर बनाये हुए है अभी फिलहाल भारत ने भी हाई ओफिशल मिटिंग चल रही है प्रदान मंतरी मौझूद हैं, ग्रै मंतरी मौझूद हैं और विदेश मंतरी सुच और सब लोग मौझूद हैं अभी हाई लेवल मिटिंग चल रही है तो अभी फिलहाल देखना होगा लोगो की प्रतिकरियाओं का इंतिजार है और फिलहाल तो ये भारत का हमला ये बता रह मुझकिल हो जागा बिल्कुल भाईजान एक सवाल और इम्रान खान को बने बच्पन से देखा है और एक बॉन लीडर के तौर पर जाने जाते जब तक उनका वो स्टेटमेंट नहीं आया था अगर चाते तो वो सांत्वना दे सकते थे लेकिन सांत्वना उन्होंने दी नहीं और मुझे लगता है कि जिस तरह से इम्रान खान ने साफतोर पर यहां पर जो स्टेटमेंट दिया है मुझे लगता है कि क्या अब जो उनकी छवी है जो गूद गूद ट्रिकेटर रहे हैं कहा जाता था कि इम्रान खान हर खिलाडी के अंदर का टैलेंट बहुत पहले शोय बक्तर जैसे स्टार्स बनाये हैं तो क्या अब इम्रान खान की छवी को भी खत्रा है यह दिकिए इम्रान खान की मझबूरी थे इम्रान खान की अगर हम पिचली को देखें जिसमें उन्होंने भारत को जवाद देने की बात कही थी तो उसमें वो घबराय हुए से देखे अब इमरान खान जो है वो असल में एक प्रधान मंतरी जरूर है वहां लोकतांतरी प्रिक्रिया से जहत वो जरूर चुनके आए हैं लेकिन वहां पाकिस्तान में क्या है कि मामला आर्मी का जादा वहां पर चलता है डेंडा और आर्मी के दबाओ में वो काम कर रहे हैं जो पाकिस्तान की खुफिया एजंसी है उसके दबाओ में वो काम करते हैं तो इम्रान खान के साथ बड़ी दिक्कत यह है कि हलाकि इम्रान खान एक बेतर क्रिकेटर जरूर है, एक फैसला अच्छे रणडितिकार हो सकते हैं मैदान पे लेकिन मैदान पे रहना और देश को चलाने में काफी अंतर हैं, तो इम्रान खान इस चीज़ को समझ रहे हैं कि काफी दबाव में हैं और जो उन्होंने बयान दिया था जिस बात की आख बात कर रहे हैं कि उन्होंने बयान ये दिया था कि भारत को जवाब देने की नहीं पूरी तरह से ततपर हैं देखिए वो मुझे पूरी तरह से दबाव में लग रहा था प्रेशर में था क्योंकि मुझे लगता है अमरान खान अब थोड़े से इसमें विफल होते हुए नजर आ रही है, बिल्कुल अमरान खान विफल होते हुए। काशिबाई ने हमें अपडेट बताई लगातार सुबह से नजर बनाया हुए है फिलाल जो पुलवामा में जो शहीद जवानों की शहादत का बदला है वो पूरी तरह से लिया है भारती एर फोर्स ने और उनके ज़स्बे को सलाम किया जा रहा है एक चीज़ और क्योंकि यह जानी जरूरी है कि भारत ICC के सामने सिर्फ दो कंडिशन्स पर पाकिस्तान का भहिशकार कर सकता है फिलाल ICC के नियमों के मुताबिक एक तो सुरक्षा कारण जो फिलाल पॉसिबल नहीं है क्योंकि यहाँ पर ICC के मुताबिक जो उनके नियम है उ खिलाडियों की सुरक्षा की गैरेंटी है वो साफ तोर पर ICC की होती है और वहाँ पर शायद ICC इस बात को नहीं मानेगा और जो दूसरी कंडिशन होती है कि दोनों देशों के बीच कूटनितिक रिष्टे जो है वो पूरी तरह से खत्म हो चुके हो तब आप किसी दूसरी क का बहिशकार कर सकते हैं फिलाल इन दोनों ही सुरते हाल में भारत जो है वो पाकिस्तान का बहिशकार नहीं कर सकता अब भारत के पास दो आप्शन है या तो वो पाकिस्तान के खिलाफ मैच ना खिरे चाहे वो सेमी फाइनल हो या फिर लीग मैच हो या फिर भारत पूल क्रिकेटर्स की तरह से क्या स्टेट्मेंट आता है यह लगातार हम आप तक पहुंचाते रहेंगे फिलाल में दे दीजाज़त और हां हमारे चैनल नेक्स्ट नाइन स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब करने बढ़ेगा नमश्क्राइब